आप सब इन्वेस्टिंग वीध हरदीप में मैं आपका फिर से सुवागत करता हूँ एक नई वीडियो और एक नई अपडेट के साथ में बात करूंगा आज टाटा स्टील की और जो शौट टम के टार्गेट से लेके एक सुपंदरा रुपे के आसपास तक जो शौट टम ट लेवल्स पे चाहिए या फिर अभी थोड़ा सा और वेट करना चाहिए थोड़ा सा कॉंस्टिशन होने के चांथ सीजन क्या मार्केट गिरने वाली है या फिर यहां पर करण्ट लेवल्स पे खरीदारी की जा सकते हैं साथ ही साथ में क्या कुछ अपडेट टाटा स्टील के रिगार्ड निकल के आ रहा है तो चले वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्स्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करके औल पे जरूर सेलेक्ट कर लेकिन उसके बिसाइडस अगर बात करू तो टाटा स्टील में लगातार जो है मार्केट खुलते ही जो एक पॉसिटिव मेंटम देखने को मिला था जो अल्मोस 3% के आसपास अभी भी तेजी बनाई हुए है 2.95 पैसे की बड़त और 114.95 पैसे पे इस टाटा स्टील देख एक सबसे बड़ी प्रब्लम क्या होती है कि वो होती है इनकी वोलेटिल्टी यानिकी एक्सपोर्ट ड्यूटी जैसे ही इंक्रीज या डिक्रीज की जाती है उसका डारेक्ट इफेक्ट जो है हमें स्टील सेक्टर के शेर्स पे देखने को मिलता और उसके वज़से कभी- है तो ऑटमेटिक सा इंपोर्ट ये एक्सपोर्ट के वज़े से जो इफेक्ट पड़ता है उसमें भी जो है काफी हद तक जो है स्टील सेक्टर के शेर्स क्रैश होते हुए देखने को मिल जाते हैं बीते एक महिने में 7.73% है और अगर एक महिने के बाद मैं छे महिने की ब बेक करके जो उपर की तरफ जा रहा स्टोक उसमें जो मेन रिजिस्टंस है वह है 140 रुपीज का आसपास का और करन्ट स्टोक प्राइस 114 रुपे पिच्छान रुपास है तो बहुत ही अच्छी सटीकता के साथ इस टाइम इंडिन स्टोक मार्केट अपने अपलिफ्ट तो उसका सीधा इफेक्ट जो है स्टील सेक्टर के शेज़ पर देखने को मिल जाता है तो वही देखे 2008 में बुरी तरीके से क्रैश हुआ 2014 में भी फिर 2017 में फिर 2020 में कोविड के टाइम और उसके बाद एक रफ्तार दिखाई भी और उसके बाद मार्केट इंडिन की आज के दिन ट्रेड हुआ जबकि आट लाग कॉंटिटी बाइंग ओडर में है जबकि 25 लाग कॉंटिटी इस ताइम सेलिंग ओडर में हमें टाटा स्टील में देखने को मिल जाती है तेक्निकल चार्ट के अगर मैं बात करू तो टेक्निकल चार्ट में 114 रुपे इसका स् जोर 60 points के around RSA level है तो current level में फिर से कहा हूँ कि खरीदारी की जा सकती है और यहाँ पे एक long term decision अगर आप लेके चलते हैं तो stock market में अच्छे returns बनने की शंभाव नाए टाटा स्टील में निकल कर जरूर आ जाएंगी अगर आप bank nifty nifty में trading करते हैं या फिर trading को सीखना चाहते हैं तो वीडियो के description box में आप लोगों को मेरे free telegram group का link मिल जाएगा जहाँ पे हर रोज bank nifty और nifty की एक से दो demo call प्राइड करता हूँ जिनको आप profit booking या फिर paper trading के लिए use कर सकते हैं साथी साथ next day market prediction भी करना सिखाता हूँ कि किन resistances का और किन support levels का market next day follow up करती भी नजर आ सकती है link telegram channel का वीडियो के description box में मिल जाएगा तो देखे संजीव भशी इन stock picks for the week, Tata Steel, ONGC और Tata Steel में जो है एक अच्छी खरिदारी का मौका है और हफते के पहले दिन share बाजर पर दबाओ देखा जा रहा है, Sensex में 300 अंकों से अधिक की गिरावट है जब आज से Reserve Bank Monetary Policy Committee की बैठक शुरू हो रही है जिसका फैशला बुदवार यानि की 7 December को आएगा और अमेरिका जॉब डेटा अनुमान से मजबूत आया है तो 10 साल का अमेरिका बॉंड जील्ड 3.50 पर आ गया है इन तमाम फैक्टर्स के बीच IIFL Securities के इसपर्ट अनुज गुपता ने इस अपते 5 स्टॉक्स में खरिदारी की सला दिया है जानि इन स्टॉक्स को कब खरीदना और कब बेचना उसमें टाटा स्टील जो है आज का टॉप गेनर देखने को मिल जाते है तो करन्ट लेवल से खरिदारी की जा सकते है टाटा स्टील के अंदर कैश कंपनी के पास 855 क्रोड का है जबकि डेप्ट कंपनी के पर अपर 32,275 क्रोड का देखने को मिल जाता है रिटर्न ओन इक्विटी और रिटर्न ओन कैपिटल जो है 30.19% और 32.98% का है पर्मोटर होल्डिंग ओल्मोस्ट सेप्टमर कॉटर में 33.92 है जो कि पिछले साल दिसम्मर से लेके अभी तक हमें सेम टू सेम देखने को मिल जिसमें से ओल्मोस्ट 1.55% शेज हमें गिर भी देखने को मिल जाता है पर्मोटर्स के गुड रिवेन्नू ग्रोथ है गुड प्रॉफिट ग्रोथ है घल्दी आरोस ही है और साथ ही साथ में इसकी कोटर लिजर्स की बात को तो अल्मोस्ट कमपनी को अब की बार 4844 कोड के आसपस का कोटर टू के अंदर मुनाफ़ा भी देखने को मिला था पब्लिक की होलिंग 25.46 पसेंट और FI 21.52 पसेंट और DIA 19.1 पसेंट तो चारो हिस्सों में हिस्सेदारी बटी ही है लेकिन सबसे ज़्यादा स्टेक फिर भी पर्मोटर्स के पास है और अल्मोस्ट 33 पसंट के आसपस का स्टेक है तो करन्ट लेवल से भी टाटा सील में भी खरीदारी करके लॉंग टरम ओड किया जा सकता है